हाय फ्रेंड्स, हम बना रहे थे smart self charging electric car, तो वो अभी बन के कंप्लीट है। तो आज के वर्कशॉप में हम इस car को बनाएंगे और सर्किट डायग्राम की मदद से भी मैं आपको समझाऊंगा कि इसका वायरिंग कनेक्शन कैसे करना है और ये एक्चुअली में कैसे वर्क करता है। इस car के अंदर जो जो मेन पार्ट लगा है, जैसे IR sensor, relay, इसका मेन फंक्शन क्या है, ये एक्चुअली में कैसे वर्क करता है, उस पर हम एक सेपरेट वीडियो बना लिए हैं, वो आप पहले देख लो, तब आपको ये car कैसे वर्क करता है वो समझ में आएगा। इस car को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा चेचिस, जिसे आप car का बॉडी कह सकते हो। इसके ऊपर हम इस एल क्लैम्प को फिक्स कर देंगे। हम चेचिस के ऊपर 4 एल क्लैम्प को फिक्स कर सकते हैं या फिर 2 एल क्लैम्प को फिक्स कर सकते हैं। यदि हमें 4 motor लगाना है 4 एल क्लैम्प को फिक्स करेंगे, या फिर यदि हमें 2 motor लगाना है तो 2 एल क्लैम्प को फिक्स करेंगे। हम यहाँ पर 2 ही एल क्लैम्प को फिक्स कर रहे हैं और आगे में हम कैस्टर व्हील लगा दिए हैं। फिर हम यहाँ पर 2 motor को फिक्स करेंगे। आपको ये गियर motor आपको आसानी से मिल जाएगा मार्केट में, इसे हम यहाँ पर फिक्स कर देंगे और दोनों साइड से इसका चक्का लगा देंगे। इस car के ऊपर हम इसके सारे कंपोनेंट को फिक्स कर दिए हैं। यहाँ पे जो कैस्टर व्हील लगा हुआ था आगे में, उसे हम हटा के 2 और व्हील लगा दिए हैं ताकि ये दिखने में अच्छा लगे और वर्क भी अच्छा से करे। यहाँ पर सिर्फ दो ही motor लगा हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे 2 बैटरी लगा हुआ है, 2 स्विच है, रिले है, IR sensor है, सारा चीज़ यहाँ पे फिक्स है। अब मैं आपको इसका किस तरह कैसे ये वर्क करता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। जब हम इसे ऑन करते हैं तो ये motor ऑन हो जाता है और जब हम इस स्विच को ऑन करते हैं तो ये जो IR sensor है उसमें पावर सप्लाई जाता है। और इसके सामने यदि हम कुछ भी रखते हैं तो इसका जो motor है वो रोटेट करना बंद कर देता है। इसे बनाने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लग गया, इसीलिए हम इसका वीडियो नहीं बना पाए कि कैसे हमें इसका सर्किट का कनेक्शन करना है। लेकिन अब हम इसके सर्किट डायग्राम की मदद से मैं आपको समझाऊंगा कि ये कैसे वर्क करता है और आपको कैसे कनेक्शन करना है। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके सर्किट डायग्राम की तरफ, आपको वहाँ सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। आपको दिख रहा होगा इस car का सर्किट डायग्राम जो आपके सामने में है। यहाँ पर जो सेंटर में रिले है, यहाँ पे रिले का वर्किंग समझाया गया है, यहाँ पे IR sensor का वर्किंग समझाया गया है, जिसे मैंने पहले ही समझा दिया है। सर्किट डायग्राम में सबसे ऊपर आप देखो, यहाँ पे एक ही motor लगा हुआ है और हम car में 2 motor लगाए हैं, तो दोनों motor को हम पैरेलल में लगाए हैं, इसीलिए हम यहाँ पे एक ही motor लगाए हैं। motor का एक वायर बैटरी में लगा हुआ है, बैटरी का जो निगेटिव वायर है वो रिले के नॉर्मली क्लोज में लगा हुआ है और नॉर्मली क्लोज हमेशा कॉमन से जुड़ा हुआ रहता है और कॉमन पिन जो है motor के दूसरे वायर से जुड़ा हुआ है। ये एक सर्किट हो गया। अब हम चलते हैं दूसरे सर्किट की ओर। यहाँ पे IR sensor के सर्किट की ओर। यहाँ पे IR sensor में 3 पिन है, VCC, GND और आउटपुट। चलो अब आप इस सेंसर के ऊपर फोकस करो, IR sensor के ऊपर। यहाँ पे एक दूसरा बैटरी लगा हुआ है, VCC में बैटरी का पॉजिटिव और GND pin जो है बैटरी के निगेटिव से जुड़ा हुआ है। और मैंने आपको समझाया था सेंसर में जो निगेटिव पिन है वो कॉमन होता है। तो यहाँ पे एक दूसरा सर्किट है सेंसर का जो GND pin है वो कॉइल जो है यहाँ पे एक कॉइल के एक पिन से जुड़ा हुआ है और आउटपुट जो है IR sensor का वो कॉइल के दूसरा पिन से जुड़ा हुआ है। तो जब इस सेंसर के आगे कोई भी ऑब्स्टिकल रखेगा तो ये एक्टिवेट हो जाएगा और ये आउटपुट देगा और आउटपुट देते ही इसका जो कॉइल है वो एक्टिवेट हो जाएगा और मैग्नेटाइज होते ही यहाँ पर जो कॉमन पिन और नॉर्मली क्लोज पिन में जुड़ा हुआ था एक वायर, वो यहाँ से हट के कॉमन पिन से चले जाएगा नॉर्मली ओपन पिन में। अब आप इस सर्किट पे फोकस करो, जो ही IR sensor के सामने कोई भी ऑब्स्टिकल आया ये आउटपुट दिया और आउटपुट देते ही इसका जो कॉइल है रिले का कॉइल वो मैग्नेटाइज हुआ। इसके अंदर जो वायर जुड़ा हुआ था कॉमन से नॉर्मली क्लोज में वो यहाँ से हट के कॉमन से चला आया नॉर्मली ओपन पिन पे। तो यहाँ पे motor से बैटरी का कनेक्शन छूट गया और दूसरा सर्किट यहाँ पे ज्वाइन हो गया। motor से लोड, यहाँ पर आप देख सकते हो लोड है, लोड से जुड़ा हुआ है नॉर्मली ओपन, नॉर्मली ओपन से कॉमन और कॉमन से फिर motor के दूसरे पिन पे। इस सर्किट में जहाँ पर लोड लगा हुआ वहाँ पर हम लगाएंगे एक बैटरी। और car हैवी होने के कारण ये car तो तुरंत रुकेगा नहीं, कुछ देर डी एक्सेलरेट करेगा। जब तक ये डी एक्सेलरेट करेगा तब तक इसके अंदर जो motor लगा हुआ है वो रोटेट करेगा और रोटेट होने के कारण इसमें जो electricity जनरेट होगा उसी के द्वारा हम इसके बैटरी को चार्ज करेंगे। इसी कॉन्सेप्ट की मदद से हम इसके बैटरी को चार्ज करेंगे और इससे इस car का एफिशिएंसी बढ़ जाएगा। आप सब सोच रहे हो कि जब हम इस car के सामने हाथ देते हैं तो ये car तुरंत रुक जाता है, ये डी एक्सेलरेट नहीं करता है। ये डी एक्सेलरेट इसलिए नहीं करता है क्योंकि इसका वजन बहुत ही कम है, लेकिन रियल में जो car होता है उसका वजन बहुत ही ज़्यादा होता है। जब आप उसमें ब्रेक मारते होगे तो कुछ देर तक डी एक्सेलरेट करता होगा, कुछ देर आगे जाकर रुकता होगा। तो जब तक वो डी एक्सेलरेट करेगा उतना देर तक आप उसके बैटरी को चार्ज कर सकते हो। हाय फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है, इस car का वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना और मुझे सपोर्ट करना। और ऐसी टेक्निकल वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और यदि आपको कुछ समझ में नहीं आता है और यदि आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में आप मुझे पूछ सकते हो।